हम लोग बकरी चराएँगे, मुर्गी पालें या और कुछ करें, अंडा बेचें, मुर्गी बेचें, सब चीज़ बेचें। हमको खनन पुट्टा पूरा हमारा झारखंड का माल जो है मेरे पास भेज दो, तुम मुर्गी बेचो, तुम खाओ पियो चाहे भूखे मरो, हमको मतलब नहीं है। हमको सब चीज़ दे दो, हमको लूटने दो। पत्नी के नाम से, साला के नाम से, साली के नाम से, भांजी के नाम से, जितना है पूरा रिश्तेदार, ओकर विधायक प्रतिनिधि, ओकर ये वो सब जो है लूट में लगा हुआ है। झारखंड के युवाओं के बारे में कोई नहीं सोच रहा है। ऊपर से बोलते हैं कि हमारे पास में पैसा नहीं है, युवाओं को रोजगार कहाँ से देंगे? हम बोलते हैं कि युवाओं को रोजगार नहीं दे पा रहे हैं तो पैसा नहीं है। तो ये जो अधिकारी 25 करोड़ 50 करोड़ जहाँ पर तहाँ लूटा लूटी जो चल रहा है, ये पैसा कहाँ से आ रहा है? ये जो बारह पंद्रह गो फॉर्चूनर जो बा स्कॉट में चल रहा है वो कहाँ से आ रहा है? ये बी एम डब्ल्यू कार आ रही है, सब जो आ रहा है सो वो सब कहाँ से आ रहा है? युवाओं को पूरी तरह से ठगने का काम किए जितने नेता लोग और मंत्री लोग हैं, माला माल है। ककरो पूछने जाइए, कोई भी मंत्री सुनने को तैयार नहीं है। बोलता है जैसे चल रहा है चलने दो, पाँच साल हमको लूटने दो, ओकर बाद में जाओ जो करना है सो करते रहना। हमारा जिंदगी, हम उनको बता देना चाहते हैं, पाँच साल लूट जरूर लीजिएगा, बाकी दिन होटवार में रहिएगा, ये आपको हम विश्वास दिला। हम लोग तो पूरी तरह से माननीय मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जी को इसलिए चुने थे कि उन्होंने कहा था कि अगर मेरी सत्ता जैसे आए, लाखों लोगों को जो है हम प्रत्येक साल जो है सो युवाओं को रोजगार देंगे। तो ये युवाओं को रोजगार के नाम पर तो जरूर सत्ता में बैठ गए, लेकिन पता चला कि ये अपने परिवार के जो है उन लोगों को कैसे रोजगार दें, कि कैसे अपने खनन पट्टा अपने नाम से करवा लें, कैसे अपने भाई के नाम से करवा लें, कैसे अपने पत्नी के नाम से करवा लें, कैसे अपने विधायक प्रतिनिधि को खनन पट्टा दे दें, यानी अलूल जलूल करके। और ऊपर से बोलते हैं कि हमारे पास में पैसा नहीं है, युवाओं को रोजगार कहाँ से देंगे? हम बोलते हैं कि युवाओं को रोजगार नहीं दे पा रहे हैं तो पैसा नहीं है। तो ये जो अधिकारी 25 करोड़ 50 करोड़ जहाँ पर तहाँ लूटा लूटी जो चल रहा है, ये पैसा कहाँ से आ रहा है? ये जो बारह पंद्रह गो फॉर्चूनर जो बा स्कॉट में चल रहा है वो कहाँ से आ रहा है? ये बी एम डब्ल्यू कार आ रही है, सब जो आ रहा है सो वो सब कहाँ से आ रहा है? युवाओं को पूरी तरह से ठगने का काम किए। अभी युवा जो है सो पूरी तरह से तैयारी करे किए जा रहे हैं, किए जा रहे हैं, ये गो वैकेंसी नहीं। ये बोले थे कि अभी हम मुखिया चुनाव के पहले ये कर देंगे, ये नियुक्ति वर्ष होगा, ये विमुक्ति वर्ष होगा, क्या क्या नहीं कहे, लेकिन कुछ भी नहीं हुआ। ये सिर्फ और सिर्फ बता रहे हैं, ये अपने परिवार के लिए ये सत्ता में आए और जैसा ये हाल कर दिए हैं कि युवा इतने गुस्से में हैं कि इनको फिर 20 साल तक ये राजपाट देखने को नज़र नहीं आएगा।
क्योंकि पूरी तरह से आप बता रहे हैं, ये जो युवाओं को ठग करके इनके परिवार के लोग जो है सो बच्चे यहाँ पढ़ने के लिए आए, लेकिन सिर्फ और सिर्फ मुख्यमंत्री अपना झोला कैसे भर जाए, अपने परिवार का झोला कैसे भर जाए, अपने इर्द गिर्द जो है हमारा अलूल जलूल लोग वो कैसे जो है सो हमारे पीए कैसे करोड़ों में कमा जाए, किसको माने कुल मिला करके ये लूटने के लिए आए, हम लोगों को रोजगार देने के लिए नहीं आए। मैं माननीय मुख्यमंत्री महोदय से अभी भी बोलते हैं, माननीय मुख्यमंत्री महोदय सचेत हो जाइए ना, जिंदगी भर भीतरे रहिएगा और कोई कोई इसका कुछ भी उपाय नहीं हो पाएगा। आप बाहर में चिल्लाते रहिएगा सत्ता मेरे पास में है, आ जाएगा ये, आप फिर गलती नहीं करेगा लोग, और आप ज़िंदगी भर जेल में रहिएगा, बढ़िया होगा। और अभी भी आपके पास में सुधरने का समय है, युवाओं के रोजगार के बारे में सोचिए। आपका एक परिवार का अगर यदि नहीं चलता तो आपको कैसा लगता है? यहाँ पर पूरा जो नौजवान जो है सो पढ़ाई किए जा रहा है, पढ़ाई किए जा रहा है, अब नौकरी निकलेगा, अगला साल निकलेगा, और एक ही बार की निकलेगा तो एजे गायब हो जाएगा। वो अंडर एज था अभी तक, ओवर एज हो जाएगा, बचपन का था पचपन का हो जाएगा। और पूरी तरह से जो है डिप्रेस होकर के लोग मैंने गलत काम के लिए उतारू हो जाएंगे। माननीय मुख्यमंत्री महोदय, आप जो वादा किए कि सभी जो है हम अधिक से अधिक लोगों को, युवाओं को रोजगार देंगे, आप रोजगार देने का काम करिए, आपको पुनः सत्ता में बैठाने का काम करेंगे।
ये तो अपने परिवार के लोगों को तो दिया है, ससुराल के लोगों को भी पूरा
पूरे तरह से बोले, ससुराल, साला का साला का साला का साला, जितना भी है, जितना रिश्ता जोड़ सकते हैं, पत्नी का, नानी का, दादी का, न चाचा का, चाची का, भांजा का, भांजी का, जकर आप रिश्ता जोड़ सकते हैं, विधायक प्रतिनिधि वो कर भी, भी वो कैसे यानी बटोर के रख लेना है। बता रहे हैं कुत्ता के नाम पर, बिल्ली के नाम से सब लीज ले ले करके, सब ले ले करके पूरा ढाप करके बैठ पूरा झारखंड को बैठ। बता रहे हैं झारखंड सोने की चिड़िया थी, ये लोग जो है सब अपने भरने के चक्कर में बाहरी लोग भी लूटने का, वो बाहरी लोग यहाँ नहीं लूट पाता, ये जान गया कि ये लोग को अपने पेट नहीं भरता है, इन लोगों को कुछ खिला दो और पूरे झारखंड को लूट लो। आप नहीं देख रहे हैं एक एक अधिकारी का क्या, आप अभी जांच करिए, पूरा अधिकारी के पास में यही सब निकलेगा। और आपको बता रहे हैं कि युवा आप बोल रहे हैं पूरी तरह से उतावला हो चुका है।
एक इति, मतलब इतिहास में ऐसे पहली बार हुआ है कि कोई मुख्यमंत्री अपने ही नाम पे खनन पट्टा ले लिया है।
तो ये बता रहे हैं ये पूरे बार की
और दूसरे युवाओं को कहते हैं कि आप बकरी चराओ, मुर्गी पालो।
हाँ, बोला हम लोग बकरी चराएंगे, मुर्गी पालें या और कुछ करें, अंडा बेचें, मुर्गी बेचें, सब चीज़ बेचें, हमको खनन पुट्टा पूरा हमारा झारखंड का माल जो है मेरे पास भेज दो, तुम मुर्गी बेचो, तुम खाओ पियो चाहे भूखे मरो, हमको मतलब नहीं है, हमको सब चीज़ दे दो, हमको लूटने दो, हमको पत्नी के नाम से बोले ना कि पत्नी के नाम से, साला के नाम से, साली के नाम से, भांजी के नाम से, जितना है पूरा रिश्तेदार, ओकर विधायक प्रतिनिधि, ओकर ये वो सब जो है लूट में लगा हुआ है। झारखंड के युवाओं के बारे में कोई नहीं सोच रहा है। बता रहे हैं झारखंड के युवा बहुत ज़्यादा उत्तेजित हो चुके हैं।
मुख्यमंत्री तो कहे की बात तो है ही है, मंत्री लोग को बंगला मिल गया, अभी फॉर्चूनर मिल गया, वो एकदम।
तो सब बोल रहे हैं कि सबके लिए पैसा है।
हम्म।
मंत्री लोगों को बंगला बड़का बड़का बनवाने के लिए ओकर वाला पैसा है, सबको फॉर्चूनर देगा, उनका पैसा, उनको रेंज रोवर देगा, लैंड लैंड रोवर, जो जितना रोवर है सो सब दे देगा, लेकिन युवाओं को रोजगार नहीं देगा। और ये चीज़ खाली पेपर में निकलता है, अबर अबरी इतनी वैकेंसी आएगी, इतनी वैकेंसी आएगी, और मैं वैकेंसी खा गए, मैं वैकेंसी आएगी कहाँ से? पैसे नहीं है। कहा है पैसा क्यों नहीं है? क्या क्योंकि अपने माल मार के सब खा करके भीतर कर दिए, तो पैसा कहाँ से रहेगा? सबको लूटने के थीम के लिए यहाँ पर नेता लोग बनता ही है सिर्फ लूटने के लिए। यहाँ झारखंड के उत्थान के लिए और युवाओं के बारे में कोई नहीं सोचता है। युवा पूरी तरह से हतोत्साहित हैं और यहाँ के लोग जो है, जितने नेता लोग और मंत्री लोग हैं, माला माल है। ककरो पूछने जाइए, कोई भी मंत्री सुनने को तैयार नहीं है। बोलता है जैसे चल रहा है चलने दो, पाँच साल हमको लूटने दो, ओकर बाद में जाओ जो करना है सो करते रहना। हमारा जिंदगी, हम उनको बता देना चाहते हैं, पाँच साल लूट जरूर लीजिएगा, बाकी दिन होटवार में रहिएगा, ये आपको हम विश्वास दिलाते हैं।
Jharkhand LIVE की और वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और सीधे नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।